goga kapoor, उनका असली नाम रविंदर कपूर, जिनका जन्म 15 दिसंबर 1940 को हुआ था, एक उल्लेखनीय भारतीय अभिनेता थे जिन्होंने मुख्य रूप से बॉलीवुड फिल्मों में काम किया। अपनी प्रभावशाली स्क्रीन उपस्थिति और विशिष्ट आवाज के लिए जाने जाने वाले कपूर 1970 से 1990 के दशक के दौरान कई फिल्मों में खलनायक के रूप में अपनी भूमिकाओं के लिए प्रसिद्ध हुए। goga kapoor के प्रारंभिक जीवन, पालन-पोषण या पारिवारिक पृष्ठभूमि के बारे में अधिक विस्तृत जानकारी उपलब्ध नहीं है। उनका जन्म गुजरांवाला में हुआ था और उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन के दौरान भारत चले आए, क्योंकि उस दौरान कई अन्य लोगों की तरह उनका परिवार भी स्थानांतरित हो गया था। यह बड़े पैमाने पर प्रवासन का दौर था और संबंधित संघर्षों का संभवतः उनके प्रारंभिक वर्षों पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा। goga kapoor ने 1970 के दशक की शुरुआत में भारतीय फिल्म उद्योग में अपना करियर शुरू किया। अभिनय में उनकी प्रारंभिक यात्रा छोटी और सहायक भूमिकाओं से चिह्नित थी, अक्सर छोटे नकारात्मक किरदार निभाते थे। कई महत्वाकांक्षी अभिनेताओं की तरह स्टारडम की उनकी राह आसान नहीं थी। उन्हें अत्यधिक प्रतिस्पर्धी उद्योग में अपने लिए जगह बनाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ी, जहां पहले से ही स्थापित सितारों और चरित्र अभिनेताओं का वर्चस्व था। goga kapoor को उस युग में पहचान हासिल करने के लिए संघर्ष करना पड़ा जब बॉलीवुड में अमजद खान, प्राण और अमरीश पुरी जैसे प्रतिष्ठित खलनायक थे। हालांकि उनकी दृढ़ता और प्रतिबद्धता का फल मिला क्योंकि उन्होंने धीरे-धीरे नकारात्मक भूमिकाओं के लिए एक विश्वसनीय और प्रतिभाशाली अभिनेता के रूप में प्रतिष्ठा बनाई। उनकी ऊंचाई, शक्तिशाली आवाज और अधिकार को प्रोजेक्ट करने की क्षमता ने उन्हें खलनायक पात्रों के लिए स्वाभाविक रूप से उपयुक्त बना दिया, जो उनकी हस्ताक्षर शैली बन गई। कई फिल्में। goga kapoor की सबसे यादगार भूमिका शोले में थी, जहां उन्होंने गब्बर सिंह के गुर्गों में से एक की भूमिका निभाई। हालांकि एक छोटा सा हिस्सा, इसने उद्योग में उनकी उपस्थिति को चिह्नित किया। उन्हें बड़ी सफलता तब मिली जब उन्होंने कयामत से कयामत तक, तूफान और कभी हाँ कभी ना जैसी फिल्मों में विरोधी भूमिकाएं निभाईं। उन्होंने 100 से अधिक फिल्मों में काम किया, जिनमें अक्सर खलनायक, गैंगस्टर की भूमिकाएं निभाई जाती थीं या एक भ्रष्ट पुलिसकर्मी या राजनेता जैसा कोई सत्तावादी व्यक्ति। उनकी सबसे प्रतिष्ठित भूमिकाओं में से एक 1988 की ब्लॉकबस्टर कयामत से कयामत तक में एक क्रूर प्रतिद्वंद्वी दिनकर राव की भूमिका थी, जिसमें आमिर खान और जूही चावला ने अभिनय किया था। इस फिल्म ने बॉलीवुड सिनेमा में एक सर्वोत्कृष्ट खलनायक के रूप में उनकी प्रतिष्ठा को और मजबूत कर दिया।
goga kapoor ने अपने निजी जीवन को अपेक्षाकृत निजी रखा। उनके परिवार के बारे में बहुत कुछ ज्ञात नहीं है, सिवाय इसके कि वह एक पिता और एक समर्पित पारिवारिक व्यक्ति थे। उन्होंने अपने पेशेवर काम के अलावा सुर्खियों से दूर रहना चुना, ऑफ स्क्रीन एक शांत जीवन पसंद किया। अपने बाद के वर्षों में जैसे जैसे पारंपरिक खलनायक भूमिकाओं की मांग कम होती गई, goga kapoor ने फिल्मों में काम करना कम कर दिया। 1990 के दशक के अंत और 2000 के दशक की शुरुआत तक वह कम फिल्मों में दिखाई दिए, अक्सर सहायक भूमिकाओं या चरित्र भागों में जो उनकी उम्र के अनुकूल थे। हालांकि भारतीय फिल्म उद्योग में उनका योगदान महत्वपूर्ण रहा। कई हिट फिल्मों में उनकी भूमिकाओं ने उन्हें बॉलीवुड दर्शकों के लिए एक जाना पहचाना चेहरा बना दिया और उन्हें हिंदी सिनेमा के प्रतिष्ठित खलनायकों में से एक के रूप में याद किया जाता है। goga kapoor का लंबी बीमारी के कारण 70 वर्ष की आयु में 3 मार्च 2011 को निधन हो गया। उन्होंने अपने पीछे शक्तिशाली प्रदर्शन की विरासत छोड़ी, जिसे क्लासिक बॉलीवुड सिनेमा के प्रशंसक आज भी याद करते हैं। goga kapoor का करियर बॉलीवुड में कई चरित्र अभिनेताओं की यात्रा को दर्शाता है, जिन्होंने सितारों के प्रभुत्व वाली फिल्म उद्योग में अपना नाम बनाने के लिए संघर्ष किया। अक्सर खलनायक के रूप में टाइपकास्ट होने के बावजूद कपूर ने इन भूमिकाओं को अपनाया और यादगार प्रदर्शन किया जो कसौटी पर खरा उतरा। समय, उद्योग की चुनौतियों, खलनायकों की टाइपकास्टिंग और भयंकर प्रतिस्पर्धा के सामने उनकी दृढ़ता ने उनकी कला के प्रति समर्पण दिखाया। वह उन यादगार चरित्र अभिनेताओं में से एक हैं जिनके ऑनस्क्रीन व्यक्तित्व ने बॉलीवुड सिनेमा पर अमिट छाप छोड़ी।